Hello दोस्तों, एक बार आप सभी का फिर से हमारे YouTube channel A square creativity में बहुत बहुत स्वागत है। आज का नया टॉपिक, नया प्लांट आप सबके लिए लेके आया हूं मैं। ये देखिए, इस प्लांट का नाम है morpankhi. मोस्टली घरों में आपको मिल जाएगा ये प्लांट। ये एक सुख और समृद्धि का प्रतीक माना गया है, ठीक है, इस प्लांट को। और इंडिया में इसको बहुत ज़्यादा जो है अहमियत दी जाती है, घरों में इसको लगाया जाता है, लोग इसको अपने घरों में लगाते हैं खूबसूरती के लिए, और वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग भी इसको लगाना सही समझा गया है, सही माना गया है। तो चलिए आज हम लोग बात करते हैं कि इस प्यारे से प्लांट को किस तरीके से लगाएंगे। देखिए, मैं तो एक कल गया था एक पार्क टहलने घूमने के लिए और मैं वहाँ से लेके आया हूँ ये एक छोटी सी टहनी। तो आज हम लोग क्या करते हैं, इसकी रिपोर्टिंग करते हैं और इसको मैं बताऊँगा कि कटिंग के ज़रिए किस तरीके से इसको ग्रो करते हैं, क्या सॉइल मिक्स देते हैं और कैसा एनवायरनमेंट इसको चाहिए, क्या नीड है, पानी कितना देना है, सॉइल कैसी देनी है, A to Z all about morpankhi. Okay, चलिए हम लोग वीडियो शुरू करते हैं बगैर देर किए हुए। दोस्तों, अगर इस प्लांट की हम लोग बात करें तो इस प्लांट को आ, हिंदी में हमारे हिंदुस्तान में morpankhi के नाम से जाना जाता है। और अगर इसका बोटेनिकल नाम देखें तो प्लेटिक्लेडस ओरिएंटेलिस या इसको थूजा ओरिएंटेलिस भी कहा जाता है, बायोटा ओरिएंटेलिस भी कहा जाता है। डिफरेंट डिफरेंट नामों से इसको जाना जाता है। रीजंस की वजह से इसकी डिफरेंट स्पीसीज़ पाई जाती हैं तो इसके डिफरेंट नेम भी हैं। ओके, तो ये तो रही इसके नाम के बारे में। अब हम लोग क्या करते हैं कि इसको ग्रो कैसे करेंगे। ग्रो करने के इसके देखिए तीन तरीके हैं। या तो आप, पहला तरीका है कि आप नर्सरी से इसका एक छोटा सैपलिंग खरीदिए और इसको अच्छी सॉइल मिक्स दे करके उसको ग्रो करिए, एक तो तरीका ये हो गया। दूसरा तरीका इसको ग्रो करने का है कि अगर आप इसको सीड के ज़रिए ग्रो करना चाहते हैं तो इस प्लांट में जब ये मैच्योर हो जाता है प्लांट तो इसमें आप देखिए इसके टिप के पास में कुछ सीड्स जैसी निकल आती हैं, ठीक है। आपको करना क्या है, उन सीड्स को लेना है और उन सीड्स को क्या करना है कि बहुत अच्छी तरीके से पहले एक से दो दिन ड्राई कर लेना है। आफ्टर ड्राई आप क्या करिए, उन सीड्स को निकालिए, निकाल करके आपको उतना सुखाना है, लगभग अप्रॉक्सीमेटली उसमें टेन परसेंट नमी बची रहनी चाहिए। फिर आपको उसको एक एयर टाइट एटमॉस्फेयर में, जैसे लाइक एक आप कोई डिब्बा ले लीजिए, ठीक है, कोई जार ले लीजिए, उस जार में उसको जो है दस दिन तक के जो है आ, उसमें आप एयर टाइट डिब्बे में इसको रख दीजिए और दस दिन के बाद वो रेडी हो जाती है ग्रो करने के लिए। अब आप उसको एक अच्छी सॉइल मिक्स दीजिए और उन सीड्स को डाल दीजिए, जर्मिनेशन होगा। और जर्मिनेशन के लिए सबसे अच्छा टाइम जो होता है इसके लिए वो रहता है June and July by seed. अगर आप इसको सीड से ग्रो करना चाहते हैं then. और तीसरा तरीका जो मैं आज आपको कर करके दिखाने वाला हूँ वो है कि इसको हम छोटे छोटे पार्ट में कट करके और कटिंग से कैसे ग्रो करेंगे। तो चलिए हम लोग कटिंग से इसको ग्रो करके आपको दिखाते हैं। कटिंग से ग्रो करने के लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि एक पॉट को चूज़ किया जाए। तो मैंने देखिए ये पॉट एक लिया है जो बहुत ज़्यादा गहरा पॉट नहीं है ये पॉट। अब इस पॉट में हमने देखिए ड्रेनेज होल बना दिया है, ये ड्रेनेज होल हो गया इसका। और फिर मैं इसमें यूज़ करता हूँ ये देखिए, ये रेत रेत यूज़ की की गई है। ये रेत मैंने धुल लिया है और धुल करके और लगभग दो दिन इसको अच्छे से सुखा लिया है, और ताकि इसमें जो बैक्टीरिया वगैरह या फिर फंजाई वगैरह जो हैं, फंगस वगैरह, वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएं। तो बहुत हद तक के इसमें मैंने कोशिश की है कि फंगस और बैक्टीरिया को ख़त्म कर दिया जाए, लेकिन फिर भी फंगस और बैक्टीरिया को और ज़्यादा प्रोटेक्शन करने के लिए और भी मेज़र्स हैं, उनको मैं यूज़ करके दिखाऊंगा। ठीक है, तो सबसे पहले मैं इसको इसमें निकाल लेता हूँ। अभी देखिए दोस्तों, इनिशियल कंडीशन में मैं अभी सिर्फ और सिर्फ मैं रेत रिवर सैंड ये इस्तेमाल कर रहा हूँ और इसके इसके अलावा मैं इसमें कोई भी दूसरी चीज़ मिक्स नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि अभी मुझे क्या करना है, अपनी कटिंग्स को ग्रो कराना है, इसमें रूट डेवलप करवानी है। तो रूटिंग के लिए क्या चीज़ें ज़रूरी हैं वो मैं भी आपको बताऊँगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये तैयार हो चुका है। देखिए दोस्तों, कट करने के लिए सबसे पहला काम है कि आप इसमें पैंतालीस डिग्री के एंगल पे लगभग पाँच छः इंच की जो है कटिंग्स आप इस तरीके से निकाल लीजिए ऐसे। ये देखिए पैंतालीस एंगल पे हमने ये कट लगाया पैंतालीस डिग्री पे। ठीक है, तो इस तरीके से कट लगा करके आप पहले इसके छोटे छोटे से टुकड़े कर लीजिए। तो दोस्तों ये हमारी कटिंग रेडी है लगाने के लिए। चलिए हम लोग इसको सबसे पहला काम क्या करते हैं कि रूटिंग हार्मोन प्रोवाइड कराते हैं। देखिए रूटिंग हार्मोन इसके लिए अगर आप मार्केट से चाहें तो ले आ सकते हैं। अपने गार्डन में जो भी आ, मैं चीज़ें यूज़ करता हूँ वो सब ऑर्गेनिक यूज़ करता हूँ करता हूँ कि लगभग हंड्रेड परसेंट नहीं तो एक दो परसेंट अगर यूज़ करना होता है तो मैं यूज़ करता हूँ, वरना ज़्यादातर चीज़ें जो है ऑर्गेनिक ही यूज़ करता हूँ। एलोवेरा ये रूटिंग हार्मोन के लिए बहुत अच्छा काम करता है, तो मैं इसका थोड़ा सा पल्प निकाल लेता हूँ। लिया है। अब क्या करते हैं, इसमें थोड़ा सा, मैंने कहा था कभी कभी मुझे यूज़ करना पड़ता है केमिकल्स, तो ये केमिकल्स के फॉर्म में मैंने थोड़ा सा फंजीसाइड ले लिया है और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया, क्योंकि फंगस जो है इन प्लांट्स की रूट्स को डेवलप होने में प्रॉब्लम कर सकता है, क्योंकि सॉइल में ऑलरेडी प्रेजेंट होता है नेचुरली फॉर्म में। तो मैंने इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। ईज़िली इस तरीके से इस पल्प के साथ में इसको ये इस तरीके से ऐसे कर लेना है और सिंपली आपको बस इसमें लगा देना है। ओके, बस एक से डेढ़ इंच आपको इसको मिट्टी के अंदर दबा देना है।
ये सभी में मैंने फंजीसाइड लगा लिया है। अब मैं एक एक करके इन सबको इसमें प्लांट कर देता हूँ। जो टाइम है वो बेस्ट रिपोर्टिंग का, इस तरीके से रूट्स को ग्रो कराने का, वो बारिश का टाइम है। तो जून और जुलाई सबसे बेस्ट टाइम रहता है इसकी ग्रोथ के लिए। तो अभी धूप भी ज़्यादा पड़ेगी तो आप इसको धूप में मत शिफ्ट कीजिए, क्योंकि वहाँ पर ये इसके सूख जाने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो अभी इनिशियल कंडीशन में इसको रखा जाएगा छाँव में, और फिर जब ये इसमें रूटिंग हो जाएगी तो रूटिंग के बाद इसका मैं अगला वीडियो लेके बहुत जल्दी आऊँगा कि दोबारा मैं इसको क्या सॉइल मिक्स दूंगा, कैसा एनवायरनमेंट, क्योंकि देखिए अभी जो एनवायरनमेंट इसको ज़रूरत है, ऐसा नहीं है कि हमेशा इसको यही एनवायरनमेंट चाहिए फॉर the growth, नहीं, एनवायरनमेंट इसका बदलना पड़ेगा, इसकी सॉइल मिक्स को भी चेंज करना पड़ेगा, और सॉइल मिक्स को बदलने बदलने के साथ साथ इसको पानी कितना देना है और क्या क्या खाद देनी पड़ेगी, टाइम टू टाइम इसकी केयर क्या है, तो वो मैं इसके पार्ट टू में आपको डिस्कस करूँगा। फ़िलहाल के लिए तो आप ये देखिए, अगर इस प्लांट के बेनिफिट्स के बारे में बात किया जाए, मोस्टली घरों में आपको डेकोरेशन के लिए यूज़ करते हुए देखा जाएगा ये प्लांट। और वास्तुशास्त्र के हिसाब से अगर देखा जाए तो ये सुख और समृद्धि का प्रतीक माना गया है कि अगर इसको घर में आप लगाते हैं तो सुख और समृद्धि बढ़ती है। ये प्लांट क्या करता है कि पॉजिटिव एनर्जी को जनरेट करता है और घर की जो निगेटिव एनर्जी है उस निगेटिव एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है। तो जो हमारा टॉपिक था दोस्तों morpankhi, तो morpankhi का प्लांट के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन मेरे चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचाई गई है, ठीक है, I hope ये पसंद आई होगी आपको। और if you are realize that कि इंफॉर्मेशन हेल्पफुल है आपके लिए, then please like, comment, share and subscribe my channel to encourage me. Your small step give me great energy to do work. Okay, thank you दोस्तों।